नमस्कार। ये काम तो आज से अभी से छोड़ देना यार। ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ना, ये काम आपको पता है कैसे है, लेकिन फिर भी आप करते हो। आपको पता है कि मेरे लाइफ के लिए, मेरी हेल्थ के लिए नुकसानदायक है, फिर भी आप करते हो। क्यों? भगवान श्री कृष्ण कहते हैं गीता में कि इंसान का सबसे बड़ा शत्रु वो खुद है। और वो क्यों है? क्योंकि उसकी बुरी आदतें सबसे बड़ा शत्रु है। अगर इंसान ने अपने अंदर बुरी आदतों को खत्म कर दिया ना, तो वह ऐसा निखर के आएगा ना कि पूरी दुनिया उसको देखेगी और उसको कोई नहीं हरा पाएगा। तो ऐसे कौन से काम हैं जो आपको आज से अभी से छोड़ने होंगे? वो ये है, ज्यादा सोचना। ज्यादा मत सोचो यार किसी बात को लेकर, किसी टॉपिक को लेकर। आप खुद को पता है यार मैं ज़्यादा सोचूंगा तो मेरा माइंड खराब होता है। आप कितनी बार आप खुद कहते हो, फिर भी आप सोचते हो क्यों? प्रेजेंट में ध्यान दो तो बस आपका फ्यूचर अच्छा हो जाएगा। ज़्यादा सोचने से क्या होगा? कोई प्रॉब्लम सॉल्व थोड़ी होगी, प्रॉब्लम और बड़ी होगी। प्रॉब्लम सॉल्व होगी तो आपके काम करने से। सेकंड, कभी इज्जत की भीख मत मांगना। किसी से यह मत कहना मुझे इज्जत दो, मुझे इज्जत दो, मुझे रेस्पेक्ट क्यों नहीं दे रहे हो। कोई अगर आपको रेस्पेक्ट नहीं दे तो आप नाराज़ हो जाते हो कि यार हम उसके फंक्शन में गए तो हमें इतनी रेस्पेक्ट नहीं दी। सामने वाला आपको रेस्पेक्ट क्यों देगा? आप में ऐसा क्या है जो वो आपको रेस्पेक्ट देगा? रेस्पेक्ट करवानी है तो अपनी एबिलिटी बढ़ाएं, अपनी योग्यता बढ़ाएं और अपने अंदर नॉलेज बढ़ाएं। हर कोई आपकी रेस्पेक्ट करेगा, हर कोई आपकी इज्जत करेगा। असफलता से कभी मत डरना। गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि आपको सफलता भी मिलेगी और असफलता भी मिलेगी। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इस संसार में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसे असफलता नहीं मिली हो। संसार में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसे सिर्फ सफलता ही सफलता मिली हो। सफलता और असफलता तो इंसान के जीवन का पहलू है। सफलता भी मिलेगी, असफलता भी मिलेगी। तो फिर आप असफलता से डरते क्यों हो? अपना मेहनत करते रहें, अपना कार्य करते रहें, सफलता एक दिन आपको अवश्य मिलेगी। भूतकाल में जीना छोड़ देना। बहुत से लोग किसी का पास्ट अच्छा होता तो वो पास्ट में जीता, अरे यार ऐसा होता वैसा होता, वाई ऐसा क्यों करते?
प्रेजेंट में जिए, भूतकाल तो बीत गया है, क्या भूत भूतकाल को आप वापस रिकॉल कर सकते हो? नहीं। जो एक बार समय गुजर गया तो गुजर गया, वो वापस नहीं आता है। तो भूतकाल में जीना छोड़िए, प्रेजेंट में जिए, क्योंकि प्रेजेंट में जियोगे ना तो आपका फ्यूचर अच्छा होगा, वरना आप भूतकाल में जियोगे ना तो आपका प्रेजेंट भी खराब होगा, आपका फ्यूचर भी खराब होगा। बदलावों से कभी मत डरना, ध्यान रखना कि दुनिया पल पल बदलती रहती है, हर चीज़ एक जैसी थोड़ी रहती है। आपने कोई प्रोडक्ट देखा होगा, कोई भी नई टेक्नोलॉजी देखी होगी, कुछ भी आपको प्रकृति का भी इन्वायरमेंट देखा होगा, हर साल बदल जाता है। तो फिर आप अपने जीवन में होने वाले बदलाव से क्यों डरते हो? बदलाव से कभी मत डरना, बदलाव को एक्सेप्ट करना। दुख आए तो जीवन में दुख से मत डरना, दुख भी आएगा, सुख भी आएगा, कोई भी एक चीज स्थायी नहीं रहती। दुख आए तो उसको झेलना और कोशिश करना, हिम्मत करना, मेहनत करना कि दुख जल्दी से जल्दी गुजर जाए। समय बर्बाद कभी मत करना। आपको खुद को पता है कि समय बर्बाद करने से क्या होता है, फिर भी आप करते हो। समय बर्बाद करोगे ना तो आप पैसों से समय नहीं खरीद पाओगे। अपने समय से पैसे को खरीद लोगे, लेकिन इसका जस उल्टा, कितना भी पैसा बहा देना, क्या जो बीता हुआ कल आप खरीद पाओगे? कभी नहीं। तो समय कभी बर्बाद मत करना। तो ये बातें हैं या कुछ आदतें हैं जो आपको आज से अभी से छोड़ देना आपकी लाइफ के लिए, आपके फ्यूचर के लिए बेटर रहेगा।